जस्तिकार सोगर भारत के प्रणान मंत्री बनने का ख्रॉप देख रहे हैं जो जन्ता दो इन्याटेट 2020 से अपने पूते पर अपना मुख मंत्री नहीं बना सका हमेशा उसे NDA का या महाविपन्दन का सहरा लेना पड़ा और वोगर जब पुर्णान मंत्री बनने का बाद की बाद करता हूँ तो आप समझ सकते हैं कि कि यह वह किस प्रकार से हिंगे लिला के हसिन सपने को देख रहे हैं एक दो आलोट के आभार पर उन्होंने सरकार से NDA से अलग होने का अच्छा लग मिड़ने लिया और आपको पता है कि 2017 में भी स्री नीटीस कुमार जीने कि राश्री जन्तादल जन्तादल उन्याटिट को तो नहीं है और भ्रस्टा चार के बुझ्दे पर वो महाद अग बदन से अलग हुए और फिर भाके जन्तादापार्टी के साथ सरकार हम सम मिलतर बनाए लेकिन बित्रोट और ठीक यही आदोट परसों उन्होंने भारते जंता पार्टी पर लगाया कि भारते जंता पार्टी जंता दो उनेटेट को तोड़ने का प्रियास कर रही है और भरस्टाचार के मुद्धे पर ये मौन हो गया ये से लगा कि लावर्ट परसाजी का प्रबार भरस्टाचार के सारे मामले ख़त पूँग है वो गंगा नहाली लेकिन आज सब को पता है कि वो बुद्धे आज भी है और उसकर कारवाई चल नहीं और फिर जो जाज एजनसी है या जो नियाले है वो अपना निड़ने देगी पित्रों इनके मन में जब जब प्रधान मंत्री बनने का प्रहब आता है तब तब इस तरह की बाते वो करते हैं तो कि जो एक अपलाहट है प्रधान मंत्री बनने की वो अपलाहट समय समय पर इस तरह के चला देश के प्रती विश्वास धात करने का वो उन्हें आउशर देती है प्रधान मंत्री बनने का ख्राब देख रहे हैं जो जन्तादर उन्हेक्टेट दोजार इस वी से अपने पूत्य पर अपना मुख मंत्री नहीं बना सका हमेशा उसे एंडिये का या महाविटबंदन का सहरा लिना पड़ा और वो बर जब पुर्धान मंत्री बनने का बात की बात करता हूँ तो आप समझ सकते हैं कि यह वह किस प्रकार से हिंगे लिला के हसीन सबने को देख रहे हैं और जहां तक है स्री लगन सिंग्धी ने कहा कि भारके जनता पार्टी ने जनता दुल उनेटेट को कमजोर करने का अक्राम किये आप देखे हुए कि 2010 में जो उन्हें सीटे मिली उसके बाद लगाता है वो सीटे घरती चली और जनता दुल उनेटेट के वो नेता भी है तो आखिर ऐसी कौन सी प्रस्पिती हुई जो उनकी सीटे घरती चली गई और भारके जनता पार्टी जो जनता से वागा करती है उन मुद्धों पर उन सारी जो हमारी प्रक्ति बद्धाय हैं जो हमारे हमारा मुद्धा और मुद्धों पर हम सब काम करते हैं और आज चर्थ उस बाद का है कि कल सपत गलंद सभारों संपन ही हुआ है कि अपड़ार की बारगाते बाढ़ने लगी है यह सारी चीजें बिहार को जिस नर्कियों ठकेलने का काम निकिस कुमारी ने इस तरह के नापाक रटमंदन को बना कर गिया है वारे वाले जिनों में बिहार के लिए एक बड़ा यक्ष प्रस्ण हो गया है बिहार के मर्दाताओं को बिहार के लोगों को तयार रहना पड़ेगा आने बाले दिनों में जब चुनाव होंगे तो किस प्रकार से इस बड़तूराम को परतने का खाम करेंगे ये बिहार की जनता के मन में जो ये अक्रोस है वो धिरे धिरे ये अक्रोस तोजार 24 में ये लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें.